क्या सच में बेटा और बेटी बराबर हैं? अगर हाँ, तो बेटे के जन्म पर जस्टोन जैसा बड़ा फंक्शन और बेटी के जन्म पर छठी जैसे छोटे से फंक्शन में भी परेशानी क्यों? अगर बराबर हैं तो बेटे के बाद एक ही बच्चा काफी है इतनी महंगाई में, और अगर बेटी हो तो दो बच्चे तो कम से कम होना चाहिए, एक बच्चे के बारे में और सोचो। ऐसी दोहरी मानसिकता क्यों? अगर सच में बराबर हैं तो बेटे के लिए नई नई चीजें और बेटी के लिए पुरानी चीजों से काम चलाना क्यों? एक बार जरूर गौर कीजिएगा मेरी इस बात पर और अपने आसपास भी देखिएगा, आपको ऐसी सोच और ऐसी मानसिकता हर घर में मिल जाएगी। और अगर जिस घर में ऐसी मानसिकता नहीं है तो वो धरती पर स्वर्ग है। तो please like, share and subscribe my YouTube channel. Bye bye.